भाई मेरी बहुत बेकर मुवमेंट है भाई मुझे दाइश्टल बनना है भाई मुझे नूप से नूप बन्द भी नूप बोल के जाता है यार भाई कुछ बताओ प्लीज दोस्तों क्या अगी पीज़त नहीं है यार क्या करूँ कुछ बताओ भाई प्लीज अभी बादाद लेकिना एक प्लेयर तो ऐसा होता ही होता है कि जिसका गेमप्ले एकदम हलवा और मूवमेंट एकदम बॉट के बराबर होती है जिसकी विरस से उसको स्कुएर में बिल्कुल भी हीज़त नहीं दी जाती और कश्टम में भी उस बिचारे को पूरे टाइम सिर्फ तो कर रहे होगा वरना नेक्स्ट वीडियो नहीं आएगी इसके बाद अब अगर मैं आपको अपनी इतनी डेडली मूवमेंट का राज बताऊं तो मैं हर एक मैस से पहले अपने इस करेक्टर को एक दो बोतल बूश्ट पिला देता हूँ और उसको पीनने के बाद मेरा करेक्टर जो मूवमेंट करता है न वाई उसका तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकते लेकिन आज मैं ये भी करेंटी दे रहा हूँ कि जितनी मूवमेंट आप 10 बोतल पूश्ट, माजा, फ्रूटी, फेंटा, माउंटन ड्यू पीके नहीं कर पाऊँगे उससे कही ज़्यादा आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद कर लोगे लेकिन उससे पहले आप लोग अपनी पूरी मूवमेंट स्पीड लगा के इस चैनल को सब्सक्राइब करके दिखाओ और वीडियो को एक लाइक कर देना वरना तो देखो फास्ट मूवमेंट करने के लिए आपकी जो सबसे पहली चीज़ है अगर आप इसको सही कर लेते हो तो आपको बाती पूरी वीडियो देखने की जरूरती भी है जिसका नाम है रियक्ट फास्ट वो अब जैसे मानलो कि आपके सामने ना दो प्लेयर है न तो जो जो पहला प्लेयर है वो पहले अपने अनिमी को देख रहा है उसको जाच रहा है उसको पूरी पूरी रिसर्च कर रहा है फिर उसके बाद जाके सोते सोते ड्रैक कर रहा है लेकिन जो सेगेंड प्लेयर है वो जैसे अपने अनिमी को देख रहा है और गलू अगेरा भी वो क आपको हमेशां कम करने की कोशिश करनी है, और हमेशा जलज़दी रियक्त करना है चीजों के और आपको कभी भी झीक करने के चकरते रहे हैंतक लूग होई कि बहुत लोग को बस दूसरे के इंप्रस करने अगर खाली जगाय पर मूंट तब और को आपको ऊधनी ही, है झितनी आपको जरूरत है, फालतू का र 새uno को एक राहिसर 산ल के आना शेन्प में दन्हें बटन में बहुत अदर कंट्रोल होना attracts to establish the one सब आप लगाते हो उसके अब लोग को यहाई ब्टन को किसी को फायर करने के बाद बाते हैं तो तब तो अलग से रखना है कस्टम एचूडी में, जिससे कि आप उसके उपर जम मन चाहे तब उसके उपर क्लिक कर पाओ, और आप लोगो मैं कस्टम एचूडी में ना एक और चीर बताना चाहूंगा, कि भाई आप लोगो ना एक बार बैट के अपनी कस्टम एचूडी को सही से अपने हर एक बटन को अपने हाथ के हिसाब से उसकी बेस्ट पोलीशन पे सेट कर दो, चूकि देखो, अगर आपकी कस्टम एचूडी बेकार रहेगी ना, तो फिर तो आप लोग जितनी मजी प्रेक्सिस मार लो, आपको हमिशा दिख नभी रहेगी, इसको बिल्कुल वैस अगर उसकी गाड़ी का जो टायर है, वही पंचरूंगे, तो फिर तो वह गाड़ी सही से चलेगी नी, इसलिए सिर्फ आप लोग को दस मिनटी लगेंगे, आप लोग इवार सही से बैठ के अपनी गाड़ी, ओ सॉरी, अपनी कस्टम एचूडी के एक बर आप लोग सही से ना, आप लोग तूफिंगरी कस्टम एचूडी में उतनी मुवमेंट कभी नी कर पाऊगे, चूंकि थ्री फिंगर में आप लोग सीधा-सीधा अपनी गेम में एक और फिंगर को एड़ कर रहे होते हो, तो आपको उससे बहुत जबा फायदा होता है, लेकिन शुरूआत म आप लोग जब थ्री फिंगर खेलने जाओगे ना, तो आप लोग सही से थ्री फिंगर नहीं खेल पाऊगे, लेकिन एक महीने बाद आपका अलगी गेमपले देखने को मिलेगा, और आप क्या सोसते हो, यह जो बड़बड़े प्लेट्स होते हैं, यह टू फिंगर में खे आप लोग अपनी फिंगर को फड़ा फास्ट चलाये करो, तो उस पे एक सेगेंड बाद ही क्लिक होगा, उससे पहले क्लिक नहीं होगा, और जातर लोग तो ऐसे फिंगर चला रहे होते हैं, जैसे उनकी फिंगर अभी अभी सोके उठी है, तो इसलिए भाई, अगर आप ल आप लोग हमेशा जैसे CS rank खेलते हो, तो आपको कभी भी अपने teammate के पीछे नहीं रहना है, आप लोग को हमेशा बंदों में घुश जाना जाते ही, क्योंकि अगर आपका teammate आगे रहेगा, और आप पीछे रहे के kill चोरी करते रहोगे, तो फिर तो आपका gameplay जिंदी की बर व आप लोग का उस टाइम पर gameplay अलगी level का निगल के आ रहा होगा, क्योंकि आप लोग उस टाइम पर pressure में खेल रहे हो, या फिर अगर आप बोले हो कि भाई नहीं, मैं solo vs duo या फिर solo vs square नहीं खेलना चाता, मेरे पास थे कि मेरा जिगरी दोस्त है, मैं उसके साथ खेलना चाता जिससे की सामने 4 बंदे होंगे और आप लोग सिर्फ तो हैना तो उसमें भी आपकी काफी अच्छी practice हो जाएगी, लेकिन बस आपको एक शर्त लगा लिने है उस टाइम पर कि भाई आपको बंदों को rush में ही मारना है, यह नहीं कि भाई duo vs square में गए तो है, लेकिन वहाँ फैक्टी की सथ पर जाके दोनों दोस्तों आपे camping कर रहे हैं, लेकिन अब कुछ लोग बोलेंगे कि भाई अगर हम इतना अंधर अश मारेंगे तो फिर तो हमारी rank भी minus हो सकती है, हमको इतने hacker थोड़ी है जो बस जाती, head पे head मार मार के सब को खुतम कर देंगे, तो भाई म जिन्दा हो जाओगे, और वहाँ पे enemy भी unlimited होते हैं, जिससे कि आपकी काफी अच्छी practice हो जाती है, या फिर अगर आपके पास custom है, तो फिर आप लोग कस्टम में भी जा सकते हो, लेकिन हाँ, 1v1 कस्टम में मत जाना, 4v4 कस्टम में ही जाना, और कस्टम में आर आपको जि पी character होते हैं, जिसका use करके आप लोग अपनी movement speed को भला सकते होगे ना, और आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपको वो character लगा लेना है, और आपकी movement speed तुरंत बढ़ जाएगी, सबसे पहले character का नाम है Kelly, तो Kelly की ability यह है, कि इसको लगा कर जब आप लोग sprint वाली button पे click करते और जितने जदा आप लोग अपने game में sprint वाले button का use करते हो, उतना ही आप लोग की ज़्यादा movement दिखती है, तो इसलिए आप लोग Kelly को हमेशा लगा कर ही जाना, जाफे एक और character है, जो कि आप लोग को direct movement speed पकड़ायता है, जिसका नाम है Joseph, तो उसको भी आप लोग अपने को लोग बिस दिखने